इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी MOC-CV1G tablet एक panisillin प्रकार की antibiotic है जो आपके शरीर को bacteria के कारण होने वाले संक्रमनों से लड़ने में मदद करती है इसका इस्तेमाल फेफ़णों यानी की जैसे pneumonia कान, नेजल साइनस, मूत्र मार्ग, तवचा और मुलाया मूतक के infection के इलाज के लिए किया जाता है यह दवा सर्दी जुकॉम जैसे viral infection के लिए काम नहीं करेगी MOC-CV1G tablet को पेट खराब होने की संभावना को कम करने के लिए भुजन के साथ लेना सबसे अच्छा है डॉक्टर द्वारा निर्धारिट schedule के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा डोज इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं लेकिन आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए अनुसार इस एंटिबाउटिक का कोस हमेशा पूरा करना चाहिए जब तक आप पूरा न कर ले तब तक इसे लेना बंद न करें भले ही आपको बहतर महसूस होने लगा हो अगर आप इसे समय से पहले लेना बंद करते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और इन्फेक्शन वापस आ सकता है या बिगड़ सकता है इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में उल्टी, मिचली आना और डायरिया यानी की दस्ट शामिल है ये आमतोर पर हलका होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परिशान करते हैं, या होती है या नहीं जाएंगे तो अपने डॉक्टर को बताएं यदि आपको किसी एंटी बाउटिक से अलजी है या किड्नी या लिवर की कोई समस्या है, तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को इस बारे में बताएं आपको अपनी हेल्थकेर टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्यूंकि क्यूंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को प्रभावित कर सकती हैं डॉक्टर की सलाह नुसार आम तोर पर इस दवा का इस्तेमाल गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान करना सुरक्षित माना जाता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद